आज मैं जिस फिल्म को एक्स्प्लेन करने वाला हूँ, उसका नाम है Not Another Teen और ये फिल्म 2001 में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुवात में हम जैनी नाम के एक टीनीजर लड़की को देखते हैं जैनी अपने रूम में एक पुरानी रोमेंटिक मूवी देख रही होती है और उस मूवी को देखकर जैनी के अंदर घापा घप करने की इच्छः जागना शुरू हो जाती इसके बाद जैनी बाबा बंगाली का दिया वो हतियार निकालती है और वो उस हतियार को अपने मौत के कुए में डालना शुरू कर देती है जैनी चरम सुख कानंद लेने ही वाली होती है कि तभी वहाँ पर उसके डैड आजाते हैं और वो उसे हैपी बटे विश करने लगते हैं अब वो हतियार अभी भी जैनी की मौत की गुफा में ही होता है पर वो अपने डैड के सामने उस हतियार को बाहर ही निकाल सकती थी पर तभी वहाँ पर उसके दादा दादी भी केक लेकर आ जाते हैं और उनके साथ ही वहाँ पर चर्च के फादर और गली के कुछ बच्चे भी आ जाते हैं फिर वहां पर जैनी का डॉग आकर जैसे उसके ब्लैंकेट को हीचता है तब ही जैनी का वो अथियार उसके मौत की कुए से निकल कर बाहर उचलता है और वो सीधा आकर उसके केक पर गिरता है जिससे सबी लोगों को पता चल जाता है कि जैनी क्या कर रही थी इसके बाद जैनी के डैट उसे और उसके भाई को स्कूल छोड़ने जाते है फिर रास्ते में जैनी का भाई उसे बोलता है कि अब तुम्हें गॉइफिंट बना लेना चाहिए क्योंकि डैट के रूल के इसाब से तुम बड़ी हो और तुमें पहले गपागप करना है और तुम्हारे गपागप होने के बाद ही मुझे गपागप करने का मौका मिलेगा इसके बाद उनके डैट उन दोनों को स्कूल छोड़कर वाँ से चले जाते हैं इसके बाद हम स्कूल में जेक नाम के एक लड़की को देखते हैं जो बहुत ज़्यादा स्मार्ट और पॉपलर था जिस वरे से स्कूल की सारी लड़के उस पे फिदा थी फिर कुछ देर बाद जैनी के पास रिकी नाम का एक चोमू लड़का आता है जो उसे बहुत टाइम से पसंद करता था रिक जैमी को उसका बड़ी गिफ्ट देता है और फिर उसे प्रपोस करने की कोशिश करता है पर जैमी उसे एग्नोर करके वाँ से चली जाती है दूसी तरफ हम जैनी के भाई को देखते हैं जो अपने दोस्तों को बता रहा होता है कि बस अब उससे रुकानी जाता उसका छोड़ा चेतन किसी अंदेरी गुफा में जाने के लिए तड़परा है और उसे किसी ना किसी लड़की के साथ तो दूआदार गपागप करना ही है तभी वो सामने से आती फिए अमेंडा नाम के एक लड़की को देखता है और उसको देखते ही वो अपने छोड़े चेतन की कसम खाते वे बोलता है कि इस लड़की को घोड़ी तो मैं ही बनाऊंगा इसके बाद हम जैक को देखते हैं जो अपने दोस्तों के साथ बात ही कर रहा होता है। पर तभी वाँ पर कैथरीन नाम की एक लटकी आती है। और वो जेक को उसके साथ घापा घाप करने के लिए बोलने लगती है। दरसल कैथरीन जेक की बहन ही होती है पर फिर भी वो अपने भाई को पेलना चाती थी। फोड़ी दरबाद वाँ पर जेक की गल्फेंड प्रिसेला भी आ जाती है और वो जेक को कोई इंपोर्टेंट बात करने के लिए बाहर बुलाती है। फिर प्रिसिला जैक को बताती है कि मुझे अब कोई और पसंद है इसलिए मैं तुमसे ब्रेक अप कर रही हूँ फिर जैक जब प्रिसिला के नए बॉइफन को देखता है तो वो श्टॉक दो जाता है जैक उसे बोलता है कि तुम इस चोमू के लिए मुझे छोड़ रही हो जिस पर स्कूल की सबी लड़किया फिदा है अब जैक को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि कोई लड़की उसे भी छोड़ सकती है इसके बाद हम जैनी को देखते हैं जो आर्ट क्लास में बहुत मैनत से ड्रॉइंग बना रही होती है और फ़त कड़ी मैनत और लगन के बाद वो अपने इस मास्टर पीस को बना ही लेती है फिर जैक स्कूल से बाहर आता है और वो देखता है कि प्रिसला अपने नए बॉइफ्रेंड के साथ चुमा चाटी कर रही होती है फिर जैक का दोस्त उसे बोलता है कि प्रिसला बहुँ ज़्यादा सुंदर है और इस बार भी प्रॉम कुइन वही बनेगी पर इस पर जैक उसे बोलता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है यह तो सिर्फ मेकप का जादू है जिससे कोई भी लड़की सुंदर बन सकती है इस पर जैक का दोस्त उसे शर्ट लगाता है कि अगर तुमने स्कूल के सबसे चोमू लड़की को इस साल प्रॉम कुइन बना दिया तो तुम शर्ट जीट जाओगे तबी सामने से जैनी भी आ रही होती है और जैक का दोस्त उसे बोलता है कि तुम्हें जैनी को ही पटाना होगा अब जैक ये सब करना तो नहीं चाता था पर क्योंकि उसने शर्ट लगाई थी इतले उसे अब ये करना पड़ेगा इसके बाद हम जैनी को उसकी ग्लास रूम में देखते हैं जहाँ पर रिक्यू से अपनी इक पोयम के जरिये बता रहा होता है कि वो उससे बहुत प्यार करता है पर इस बार भी जैनी उसे इग्नोर कर देती है दोसी तरफ जैनी का हवस से भरावा भाई और उसके दोस्त मिलकर एक प्लैन बनाते हैं वो लोग ऐसी की सीलिंग में गुसकर वासे लड़कियों के लौकर रूम में चले जाते हैं और उनको कपड़े बदलते वे देखने लगते हैं पर थोड़ी देर बाद वो सीलिंग त को इनको करें तो ऊसके दिया धी रिखनी में और तरफार के लिख टेए ऐल्ले। इसलिए उसके डेड उसकी मॉम को उसकी रूम में बेज देते हैं और उसे all the best बोल कर वहाँ से चले जाते हैं कि जैनी के भाई की कुछ लड़के मिलकर बिना पानी के धुलाई कर रहे थे सभी मापर जैक उसे बचाने के लिए आता है पर जैनी का भाई उसे ही मार देता है अब इस पर जेक को भी गुसा आ जाता है और वो जैनी के भाई को पकड़ कर कुट्टे की तरह पीटना शुरू कर देता है इसके बाद जैक जैनी को गाना गाकर इंप्रेस करने की कोशिश करता है जैक भाई जान का गाना गारा होता है जिसको सुनकर सबी लोग गोर हो जाते हैं तबी जैक गाना बदल देता है और गाने में बोलता है कि जैनी के पास एक गन है अब जैक का ये गाना सुनकर सबी लोगों को लगता है कि जैनी के पास सच मुछ में गन है इसलिए सबी लोग वहाँ से भागने लगते हैं और तभी वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है और वो जैनी को पकड़ लेती है इसके बाद जैक जैनी को छुड़ा कर अपने घर ले आता है फिर जैनी जैक को बोलती है कि प्लीज तुम मेरा पीछा छोड़ दो पर इस पर जैक पूरा नंगा आओकर जैनी के सामने आकर खड़ा हो जाता है पर जैनी को जैक का छोड़ा चेतन पसंद नहीं आता और वो वहाँ से चली जाती है इसके बाद जैक अपनी भेन कैथरीन के साथ जैनी के घर पर आता है और पार्टी में सब लोग जैनी को देखने लगते हैं, त्यूकि वो बहुत ज़दा सुन्दर लग रही थी, फिर थोड़ी देर बाद जैनी बहुत ज़दा ड्रिंक कर लेती है, और पार्टी में उल्टी सीधी हरकते करना शुरू कर देती है, अभी वापर प्रसेला आती है और वो जैनी का सब के सामने मजाक उड़ाने लगती है जिससे जैनी रोते वेवास से चली जाती है फिर रात को जैक जैनी के घर पर उसे मनाने के लिए जाता है और कुछ देर तक बाते करने के बाद उन दोनों में नस्दीक या बढ़ती है और वो दोने एक दूसरे को किस करने ही वाले होता है पर दोनों को ही उस टेम कमफटेबल फील नहीं होता इसलिए वो इस प्रोसेस को बात के लिए छोड़ देते हैं फिर अगले दिन जेक जैनी के बास आता है और उसे मैच देखने के लिए इन्वाइट करता है अब क्योंकि जैनी भी जैक को पसंद करने लगी थी इसलिए वो भी उसे आने के लिए हाँ बोल देती है फिर अगले दिन मैच चल रहा होता है और जैक हमेशा की तरह एक कोने में चुक्चा बैठा होता है पर इस बर जैक की टीम बहुत बुरी तरह से हार रही थी और टीम के कुछ प्लेयर्स को चोट भी लग गई थी जिसके करन को जैक को खेलने के लिए बेजते हैं पर हर बार की तरह इस बार भी जैक कुछ उखाड नहीं पाता और उनकी टीम बहुत बुरी तरह से हार जाती है मैच खत्मोने के बाद जैक काफी उदास होता है पर तब ही वाँ पर जैनी आती है और उसे समझाने की कोशिश करती है कि गेम में हार जीत तो चलती रहती है फिर थोड़े दिर बाद हाँ पर जैक का दोस्त आता है और उसे बोलता है कि आज हम तुमारी वज़े से मैच आ रहे हैं और अब मैं जैनी को सब कुछ सच बता दूगा और फिर वो जैनी के कान में कुछ बोलने लगता है अब क्योंकि जैक भी जैनी को पसंद करने लगा था इसलिए वो खुदी जैनी को सब को सच बता देता है अब जैक की बास सुनकर जैनी बहुत दुखी हो जाती है और वहां से चली जाती है फिर जैक का दोस्त उसे बोलता है कि मैंने तोसके कान में कुछ नहीं बोला और तुम चूतिया ने खुदी उसको सब कुछ सच बता दिया अब ऐसे ही कुछ दिन बीच जाते हैं और वो दोनों ही एक इसरे से नहीं मिलते पर वो दोनों ही एक दूसरे को बहुत मिस कर रहे होते हैं फिर प्रोम नाइट पर जेक का दोस्ट जैनी को अपने साथ दे कराता है और जैक अपनी भेन कैथरीन के साथ आता है वहाँ पर जैनी का भाई भी होता है जो फाइनली अमेंडा को लव लेटर दे देता है फिर अमेंडा को भी वो लेटर पढ़कर बहुत अच्छा लगता है और वो जेनी के भाई को घपा गप करने के अपने साथ ले जाती है दूसरी तरफ जेनी जेक के दोस के साथ डांस कर रही होती है और जेक अपनी बहन के साथ डांस कर रहा होता है फिर डांस करते वक्क कैथरीन जैक को अचानक किस करने लगती है और ये देखकर जैनी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो दुखी होकर वहां से चली जाती है फिर वहां पर कॉलेज के प्रिंसिपल प्रॉम किंग और कुइन का अनाउंस्मेंट करते है और प्रॉम किंग जैक को गनाया जाता है फिर प्रॉम कुइन की बारी आती है और प्रिंसिपल बोलता है कि इस पर प्रॉम कुइन दो लड़कियों के बीच में टाई हुआ है अपके देखकर प्रिसेला सोचती है कि शायद उसके और जैनी के बीज में टाई हुआ है पर वो दोनों तो कोई और लड़किया होती है इसके बाद जैक जैनी को ढूंडने के लिए जाता है और वहाँ पर उसका दोस्त उसे बताता है कि जैनी घपा घप करने के लिए एक होटल रूम में गई है फिर जैक होटल रूम के तरफ जाई रहा होता है कि तभी रास्ते में उसे रिकी मिलता है और वो उसे बोलता है कि मैं भी जैनी को बहुत प्यार करता हूँ पर जैक उसे इग्नोर करके सिधा होटल रूम पोशता है जैक पर उसे पलंग तोड़ने की आवाजे सुनाई देती है अंदर जैने पर जैक को पता चलता है कि वहाँ पर प्रसेला उसके दोस्त के साथ घपा घप कर रही है और दूसरी तरफ प्रसेला का बोईफेंड उनका वीडियो बना रहा है फिर जैक जैनी के घर पर जाता है जहां पर उसके टैड उसे बताते है कि जैनी पैरेज जा रही है और वो भी एरपोट पर है फिर जैक पतर एरपोट पर जाता है और एक फुटबॉल लेकर जैनी के मुव पर मारता है जिससे वो वहीं रुख जाती है फिर जेक जैनी के पास आकर उसे अपने दिल की बात बताता है जिसको सुनकर जैनी पैरेज जाना कैंसल कर देती है फिर वो दोनों आपर एक दूसरे को किस करने लगते हैं और इसी के साथी ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है